Hello dear student, आप सभी का हमारे YouTube channel पे एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पे हम लेके आ चुके हैं OPSC PGT botany 2024 का क्वेश्चन पेपर का फर्स्ट पेपर, जहाँ पे 100 क्वेश्चन है और ये एग्जाम हुआ है 6 अक्टूबर को 2024 में। तो आप अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन पेपर देखिएगा, काफ़ी बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है। अगर मैं लेवल की बात करूँ पेपर फर्स्ट में तो बहुत ही ना सिंपल पेपर था ना बहुत ही टफ पेपर था, एक मॉडरेट लेवल का कह सकते हैं। ठीक है, अगर मैं बात करूँ पैंसठ से सत्तर क्वेश्चन तो बहुत ही आसानी से सॉल्व होने वाले हैं। तीस क्वेश्चन हैं जो ट्रिकी हैं, थोड़े से लंबे हैं। बात करें मोस्टली इकोलॉजी वाले पोर्शन का, और दो तीन क्वेश्चन रिपीटेड भी मुझे दिखे। ठीक है, तो उसका कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया बात ही है। तो पेपर में आगे बढ़ने से पहले मैं ना आपको अगर बताना चाहूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्प्ले पे ना आ, हमारा कोर्स है Botany का, Botany का कोर्स कराते हैं हम, जूलॉजी का भी है, लाइफ साइंस का। आपके लिए तो Botany का कोर्स ज़रूरी है, मतलब इसके बारे में जानना चाहिए कि अगर आप एसएसबी के लिए तैयारी कर रहे हैं, Botany के किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं। बहुत लोग आ, हमारे साथ तैयारी किए थे, मॉक टेस्ट भी कराया, उन्होंने अपना पेपर दिया तो उन्होंने बोला कि बहुत बढ़िया क्वेश्चन पेपर रहा है। तो आप ये हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, ऐप भी हमारा है, प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन हम देख लेते हैं एक एक करके। ठीक है, आप देखिए मैं सोल्यूशन बताऊंगा, हो सकता है कि सौ क्वेश्चन में से एक आध दो क्वेश्चन का आंसर इधर उधर हो जाए। अगर लगे कि ये नहीं सर ये होगा तो कमेंट सेक्शन में मेंशन करना, वो पिन कर दिया जाएगा। ठीक है, तो एग्रो इकोलॉजी क्या है? तो एग्रो इकोलॉजी क्या है, जो हम खेती करते हैं, क्रॉप प्लांट लगाते हैं, तो उसके ऊपर हमारा बायोटिक ए बायोटिक फैक्टर का क्या इंपैक्ट है, यही हम पढ़ते हैं। लेकिन उसके साथ साथ हम सोशियो इकोनॉमिक, मतलब उस पर मतलब हम बेचते हैं तो उससे हमें क्या फ़ायदा नुकसान है, प्लस पॉलिटिकल फैक्टर भी उसमें आ जाएगा, तो डी होगा इसका आंसर। अगला question, pick out the wrong statement. तो डिजीज बहुत सारे फैलते हैं, अभी कोरोना फैला था, तो कोरोना जैसे हुआ था पहले एक तरह का ये कहा था कि पहले ये स्पोर्टिक डिजीज आता था, मतलब कभी कभी जैसे क्या होता था, मर्स था, सार्स था, ऐसे करके ना शुरू शुरू में। ठीक है, तो वहाँ पे वो स्पोर्टिक था, कभी कभी आता था, एक पार्टिकुलर एरिया में आता था। फिर वो क्या हुआ, पैंडेमिक हो गया। पैंडेमिक का मतलब होता है सारे एरिया में, तो ऑल ओवर the country फैल जाना, तो पैंडेमिक का तो सही है। इपीडेमिक क्या होता है कि इपीडेमिक क्या होता है ना, जैसे कहीं पे मान लो गंदा पानी इकट्ठा हुआ है, कहीं पे ऐसे करके तालाब है, महक रहा है, मच्छर वहाँ पे ज़्यादा हैं, तो इपीडेमिक का मतलब क्या है कि एक जगह ऐसे करके वहाँ पे मलेरिया फैल गया, उसे हम इपीडेमिक कह सकते हैं। इंडेमिक क्या है कि एक मान लो कहीं कोई आइलैंड है ऐसे करके, कोई एक पार्टिकुलर कंडीशन में जहाँ पे सर्टेन एरिया में रहे तो इंडेमिक कहेंगे। Sporadic disease which occur at the very irregular interval, मतलब इरेगुलर इंटरवल जैसे प्लेग लोग होता है, आल लोकेशन पे नहीं रहेगा, एक पार्टिकुलर लोकेशन पे रहेगा, तो आल यहाँ पे इसलिए ये गलत होगा, आंसर यही आएगा।
कोनिडिया एंड स्पोरेंजिया कहाँ पे बनता है? तो आपने पेनिसिलियम पढ़ा होगा, ठीक है, एस्परजिलस है सब। तो कोनिडिया और स्पोरेंजिया किसका फीचर है? बढ़िया क्वेश्चन था, इस फंजाई में होता है। बैक्टीरिया में भी एक्टिनोमाइसिटीज में होता है, लेकिन फंजाई है तो आप इसके साथ जाएंगे। दिख रहा है सही से ना, ना दिखे ना क्वालिटी वीडियो का बढ़ा लेना। रिएक्शन वुड किसका रिस्पॉन्स है? तो रिएक्शन वुड जैसे देखो आप खेत होत है, जंगल है, वहाँ पे पौधा पेड़ लगा हुआ है, बहुत तेजी से हवा चल रहा है ना, हवा की वजह से वो क्या होता है ना, ऐसे पेड़ वैसे झुक जाता है नीचे की तरफ, तो झुक जाता है तो उसे हम लॉग वुड बोलते हैं। ग्रेविटी के इफेक्ट की वजह से ना वो बहुत ही कठोर हो जाता है, बहुत ही उसमें क्या होता है, हार्ड हो जाता है, तो उसको हम रिएक्शन वुड बोलते हैं। ग्रेविटी की वजह से या ग्रेविटी स्ट्रेस की वजह से बनता है। कॉर्क कैम्बियम जो होता है भाई, आपने प्लांट एनाटॉमी पढ़ा होगा, तो कॉर्क कैम्बियम जो होता है एक तरह का सेकेंडरी मरिस्टेम है, तो ये इम्परमिएबल होता है वाटर मॉलिक्यूल के लिए, क्योंकि यहाँ पे सेकेंडरी डिपोजिशन हो जाता है। किसका होता है सेकेंडरी डिपोजिशन? वो आपका होता है सुबेरिन का। देखो सेकेंडरी डिपोजिशन की बात करें तो सुबेरिन के साथ साथ जैसे लिग्निन का आप पढ़ेंगे, क्यूटीन का पढ़ेंगे, तो ये सारा होता है। तो यहाँ पे आंसर हमारा जाएगा सुबेरिन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि the type of organisation where in the shortest and youngest side branch are closest at the apex. तो आपने इन्फ्लोरेसेंस भी पढ़ा होगा भाई कि ऊपर जो होते हैं छोटे छोटे फ्लावर, नीचे जो होते हैं बड़े बड़े फ्लावर, तो ये कौन सा इन्फ्लोरेसेंस था? रेसिमोस। और रेसिमोस में कैसा होता है? तो वहाँ पे एक्रोपिटल सक्सेशन होता है ना, तो ब्रांचेस का भी ऐसा होता है कि ऊपर छोटे छोटे ब्रांच, नीचे बड़े बड़े branch, that is the acropetal succession, ठीक है। काइटिन कहाँ पे पाया जाता है? तो chitin is the polymer of N acetyl glucosamine. Mock test मैंने कराया था, मॉक टेस्ट में भी आ रहे हैं, और मैंने क्या कराया था, ढेर सारे आपको क्विजेज कराया था टेलीग्राम ग्रुप में, और कोर्स में तो पढ़ाया ही गया है। एक मिनट, ऐसे दिख नहीं रहा है सही से ना, थोड़ा सा मुझे कर लेने दीजिए ताकि आपको सही से विजिबल रहे, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा ना। ऊपर से थोड़ा नीचे, अब सारे क्वेश्चन देखेंगे। तो फंजाई का जो सेल वाल है आपका वो काइटिन से मिलकर बना होता है, वो एन एसिटिल ग्लूकोसामिन का पॉलीमर का होता है। मोनेरा हम तो पेप्टिडोग्लाइकन होता है। अगला हमारा क्वेश्चन है which of the following fungi is not the member of class Ascomycetes, यानी कि कप फंजाई कौन सा नहीं है। तो राइजोपस जो है देखिए ये फाइकोमाइसिटीज में आता है, फाइकोमाइसिटीज जिसको हम एल्गल फंजाई बोलते हैं, फाइकोमाइसिटीज, या आप कभी-कभी इसको ऊमाइसिटीज के अंदर लोअर फंजाई है। ये जो तीनों है पेनिसिलियम जिसको हम ब्लू मोल्ड कर दिया, इसको वीड ऑफ लेबोरेटरी, न्यूरोस्पोरा को हम पिंक मोल्ड या Drosophila of the plant kingdom कहते हैं, तो ये सारे एस्को के हैं, लेकिन राइजोपस आपका एस्को का नहीं है। ग्रेसिलेरिया एक तरह का रेड एल्गी है जहां से हम क्या निकालते हैं, एगार एगार निकालते हैं, ठीक है। एल्जीन देखो हमारा ब्राउन एल्गी से निकाला जाता है, प्लस कैराग्रीन हमारा रेड एल्गी जो कोन्ड्रस क्रिप्सस है, आयरिस मॉस बोलते हैं ना, कोन्ड्रस क्रिप्सस, वहां से निकाला जाता है। Genera of which algal division contain phycoerythrin pigment. देखो फाइकोइरिथ्रिन जो रहेगा वो, जैसे अगर हम आर फाइकोइरिथ्रिन की बात करें तो रोडोफाइसी में, साइनोफाइसी में भी फाइकोइरिथ्रिन मिलता है, लेकिन वो होता है सी फाइकोइरिथ्रिन, ठीक है, रोडोफाइसी का करेक्टर रहेगा।
इसमें से कौन सा है जो रेड एल्गा है? तो रेड एल्गा देखो टिक्टियोटा, लेमिनेरिया, ये सब तो ब्राउन आ जाएंगे, ब्राउन एल्गा हो जाएंगे। पोरपायरा, आप कमेंट सेक्शन में छाप देना कि पोरपायरा से कौन सा खाने वाला चीज बनाते हैं। पोरपायरा लिनियरी सबसे शॉर्टेस्ट क्रोमोसोम भी होता है। आप बताना पोरपायरा कहाँ से, मतलब पोरपायरा से हम क्या खाने वाला चीज बनाते हैं, यन से नाम है उसका, और आप इसको भी मेंशन करना। क्या सर मेरा देखो अगर गलत हो गया ना, गलती से आप गलत किए हो ना, तो उसके लिए परेशान मत हो। अब जो करके आए हो उसको ठीक है, करके आए हो, अब वो बदल नहीं पाएगा तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, समझ रहे हो ना। और जो क्वेश्चन मुझे लगेगा कि इसका आंसर वेरी करेगा मैं स्टार लगा दूंगा। ये सब तो आंसर भाई जो बता रहा हूँ देखो यही होगा। लेकिन एक चीज़ ये भी, अगर आप जैसे ये वाला क्वेश्चन ग्यारहवां गलत करके आए हैं ना, तो भैया तब और टफ टफ कैसे सही कर पाओगे। Which of the following plant exhibit opposite pattern of phyllotaxy? तो देखो यहाँ पे ये दोनों में अल्टरनेट रहेगा, इसमें तो होल्ड रहेगा, ठीक है, होल्ड गोला गोला, कैलोट्रॉपिस होगा इसका आंसर, ठीक है, डिकसेट करके। कैथरीन इसाऊ करके थे भाई, यूक्रेन के बायोलॉजिस्ट थे। तो कैथरीन इसाऊ, जब आप प्लांट एनाटॉमी पढ़ोगे तो इन्होंने एक बुक भी लिखा था, anatomy of the seed plant, इनका बुक भी है, सब लोग एनाटॉमी के लिए पढ़ते हैं, तो ये सिंपल क्वेश्चन था। लेटरल रूट कहाँ से बनता है वेस्कुलर बंडल में से? तो लेटरल रूट का फॉर्मेशन होता है पेरीसाइकिल से। Stele represent all tissue on the inner side of, तो स्टील कहाँ पे होता है, किसके अंदर का सारा हम स्टील, मतलब कौन सा लेयर रहेगा जिसके अंदर का स्टील, तो एंडोडर्मिस के अंदर जो जो भी रहेगा, जाइलम, फ्लोएम, पेरीसाइकिल, पिथरेज, ये सब जो रहेगा वो स्टील का पार्ट रहेगा एंडोडर्मिस के अंदर का ना। अगला हमारा क्वेश्चन है, the member of which of the following division of algae exhibit bioluminescence. तो बायोलुमिनेसेंस प्रकाश दीप्ति से बोलते हैं, और डाइनोफाइसा हम कहेंगे डाइनोफ्लैजिलेट जो रहेंगे वो आपके प्रकाश दीप्ति यानी बायोलुमिनेसेंस शो करते हैं। रेफ्लीसिया जो हमारे वर्ल्ड का लार्जेस्ट फ्लावर है, जिसका पॉलिनेशन कैरियन फ्लाई कराता है, सीड डिस्पर्जल हाथी कराता है, तो रेफ्लीसिया जो है वह टोटल रूट पैरासाइट है। देखो स्टेम पैरासाइट अगर आपसे पूछता तो आप कह देते सर इसका कस्कुटा होता है ना, पार्शियल स्टेम पैरासाइट पूछता तो आप लोरेंथस बता देते हैं, लोरेंथस बता देते हैं, एपीफाइट पूछता तो आप आर्किड बता देते हैं। ये सब सब कुछ आपको बताया गया है, ऐसा नहीं कि कुछ नहीं बताया गया है। देखो टोटल रूट पैरासाइट में जैसे रेफ्लेसिया हो गया, बेलेनोफोरा हो गया, ये सब आते हैं ना। नॉट करेक्ट स्टेटमेंट आपसे पूछ रहा है और प्लांट एनाटॉमी का क्वेश्चन है। देखो heart wood provide mechanical support, बिल्कुल सही बात है। सैप वुड जो होता है कंडक्शन ऑफ वाटर में करता है, सही बात है। Heart wood contain dead and non conducting element, बिल्कुल सही बात है। Sap wood form due to the accumulation of oil gum and resin, नहीं भाई, आयल गम और रेजिन का डिपोजिशन कहाँ पर होता है पता है? जब आपका हार्ट वुड बनता है, जो ड्यूरामन बनता है तब। देखो सैप वुड को हम अल्बर्नम बोलते हैं जो कंडक्टिंग होता है, और हार्ट वुड हमारा अल्बर्नम है, तो ये वाला आंसर गलत है, यानी यही आपका इनकरेक्ट पूछा है तो यही होगा। Identify the correct pair of epiphytic alga, ये क्वेश्चन थोड़ा सा हाँ ट्रिकी है। देखो जैसे कोलियोचीट पे लेमना जो है मोस्टली करके निटेला पे रहेगा, कोलियोचीट पे नहीं रहेगा, तो ये भी नहीं है। चीटोनेमा बट्राकोस्पर्मम तो मोस्ट कॉमन नहीं है, रिवोलेरिया पे लेमना भी कॉमन नहीं है, ये कारा के ऊपर ज़्यादा रहेगा। चीटोनेमा कारा के ऊपर मोस्टली देखोगे तो चीटोनेमा रहेगा, ये ही मेरे हिसाब से सही है। एक बार स्टार भी लगा देता हूँ, हो सकता है आंसर की में वेरी हो जाए। आप लोग वेरीफाई कमेंट में करना कि क्या लगा के आए हो बीसवां का, क्या आंसर मार के आए हो और आपके हिसाब से क्या होगा। अगला क्वेश्चन है ब्रायोफाइट में मियोसिस कब होता है? बहुत ही सिंपल, जब स्पोर बनता है तो स्पोर मदर सेल में होता है तो वहाँ पे होता है, स्पोर मदर सेल डिप्लॉयड होता है तो यहाँ पे मियोसिस होता है, तो इससे क्या बनता है, स्पोर बनता है। Simple question. Not true for the gymnosperm, तो फ्लैजिलेटेड स्पर्म पाया जाता है साइकस में, बिल्कुल सही बात है भाई। Pollen grain are caught in the pollination drop, तो पॉलन ड्रॉप होता है ना, ऐसे ओव्यूल में एक जगह होता है, खाली जगह, एक थैली की तरह, तो वहाँ पे पॉलन ग्रेन कुछ टाइम के लिए स्टोर करके रखे जाते हैं, ठीक है ये। Female gametophyte diploid in structure, तो भाई जिम्नोस्पर्म का फीमेल गैमेटोफाइट डिप्लॉयड नहीं, हैप्लॉयड होता है ना, हैप्लॉयड होगा, तो हमारा आंसर तो यही आ जाएगा। माइक्रोस्पोरेंजिया जो होता है जिम्नोस्पर्म में देखोगे तो एबैक्सियल यानी लोअर साइड पे रहेगा, ये भी बिल्कुल सही बात है। तो हमारा आंसर देखो सी आएगा, सी ना। Dumbbell shaped guard cell are found in, तो थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। देखो किडनी शेप्ड गार्ड सेल रहता है डाइकाट में, तो ये होगा नहीं। ओनली दिया है only in wheat rice maize, गलत बात है एकदम कि तीन जेनरा में तो नहीं पाए जाएंगे। अब जैसे आल मोनोकाट, ये भी एक तरह का एक्सेप्शन कि ऐसे होंगे मोनोकाट जहां पे डम्बल शेप नहीं रहेगा, तो all Poaceae member will be the right answer here, समझ गए। अगला क्वेश्चन है which of the following gas does not contribute to the global warming green house gas effect. ठीक है, तो कार्बन डाइऑक्साइड है आपका, मेथेन है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, नाइट्रिक ऑक्साइड जो है ये ग्रीन हाउस गैस में ज़्यादा इंपैक्ट नहीं डालता, तो आंसर हमारा क्या होएगा, आंसर हमारा डी आ जाएगा। Among liverwort the evolution of the complex thallus with air pore and cavity, photosynthetic and storage zone, packed and smooth rhizoid are scale is the strategy to invade. मतलब क्यों होता है भाई, इतना सारा चीज बन रहा है, फोटोसिंथेटिक एंड स्टोरेज जोन है, एयर पोर है, काहे बन रहा है? इसलिए बन रहा है कि भाई जो फोटोसिंथेटिक जोन ओन है ना, तो वहां पे सन का लाइट पहुंच चुक सके, ठीक है, सन का लाइट पहुंच सके, सन एक्सपोज साइज बनाने के लिए कर रहे हैं। तो हम ए के साथ जाएंगे, फिर भी मैं ए के साथ आंसर तो बता रहा हूँ, फिर भी यहाँ पे स्टार लगा देता हूँ ना। स्टार क्यों लगा रहे हैं सर? अरे भाई ये क्वेश्चन अगर मैं भी अटेंड करता ना तो मैं भी कंफ्यूज होता। बहुत लोग ना site where sun reach very rarely ये लगाएंगे, लेकिन आंसर ए होना चाहिए बी के जगह। Which of the following is used as the fuel and possesses superior antiseptic property? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था तो बहुत लोग को चोट लग रहा था, तो उस समय घाव को भरने के लिए ऐसे करके पट्टी की तरह स्फैग्नम का यूज करते थे, जिसको हम बॉग मास, पीक, पीट मॉस या क्वैकिंग बॉग बोलते हैं।
ठीक है भाई, ट्रू मॉस यही है और यही आंसर होगा। सागो कहाँ से निकाला जाता है? तो सागो निकाला जाता है साइकस से। कौन सा स्पीसीज है पता है साइकस का? साइकस का रिवोल्यूटा है ना। पाइनस से चिलगोजा पाइन निकाला जाता है ना, पाइनस से जो सीड ऑफ पाइनस होता है ना उसे चिलगोजा पाइन बोलते हैं। Nut not true for the gymnosperm. देखो ये क्वेश्चन रिपीट हो गया ना, क्वेश्चन रिपीट है कि नहीं? देखे अगर एक क्वेश्चन सही किए तो दूसरे का भी सही कर सकते हैं। देखो एक क्वेश्चन अब तक रिपोर्ट रिपीट हो गया है। मैं सोचता हूँ यार पेपरवा जो बनाते हैं, इतना गवर्नमेंट से पैसा ले रहे हैं, हम टैक्स भर रहे हैं, पैसा लेते हैं वो लोग, तो वो लोग काहे सही से नहीं बनाते हैं? मतलब ठीक है मैं मानता हूँ कि जिनका एक क्वेश्चन सही हुआ ये भी, लेकिन उनका क्या जिनको ऊपर वाला क्वेश्चन ये गलत हुआ और यहाँ पे भी गलत हुआ, यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन देते तो सही कर सकते कि नहीं? आपको क्या लगता है सही कर रहा हूँ गलत कर रहा हूँ? गलत कर रहा हूँ? अरे भाई सही कर रहा हूँ, बदल के देना चाहिए था क्वेश्चन ना। रिकॉर्ड हो रहा है कि नहीं? हम्म, चलो आगे चलते हैं हम उनतीस पे। ऐसा कौन सा लेयर है जो डेवलपिंग पॉलन ग्रेन को नरिशमेंट देता है? तो डेवलपिंग पॉलन ग्रेन को नरिशमेंट टैपेटम देता है भाई, ठीक है। इंडोथेसियम में सब डेइसेंस में काम करता है। Which ecosystem show least variation, ऐसा कौन सा इकोसिस्टम है जो बहुत ही कम वेरिएशन शो कर रहा है? अ, तो आपको पता ही होगा, ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है। In respective of the geographical location and amount of rainfall received. देखो जैसे आपका ये जो मराइन इकोसिस्टम होता है ना, ये सबसे कम वेरिएशन शो करता है, क्योंकि यहाँ पे रेनफॉल ऐसे सनलाइट ऐसे करके बहुत नीचे है तो सनलाइट का भी उतना ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे ऐसे जो विदाउट सनलाइट मतलब वेंट हाइपो हाइपोडर्मल वेंट का जो है उसका एनर्जी यूज कर रहे हैं। डिजर्ट इकोसिस्टम इसलिए नहीं होगा क्योंकि भैया देखो डिजर्ट में अगर रेनफॉल हो गया तो वहाँ पे सब पेड़ पौधे हो जाएंगे, डिजर्ट में रेनफॉल नहीं हुआ तो ऐसे करके बदलाव होता रहता है डिजर्ट में। ऐसे ही ट्रॉपिकल का है। आंसर आपका मराइन आना चाहिए। अब देखो ओजोन लेयर कहाँ पे मिलता है। अब अगर ये क्वेश्चन आप गलत किए हो भैया ना, ओपीएससी दे रहे हो आप या कोई भी एग्जाम दे रहे हो, अगर आप Botany की स्टूडेंट हो, बायोलॉजी की स्टूडेंट हो, तो ये क्वेश्चन आपसे नहीं गलत होना चाहिए, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन गलत कर रहे हो ना तो आप दुखी हो सकते हो, नहीं करना था गलत। स्ट्रेटोस्फीयर होगा इसका right answer. Just I am coming back. चलो अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। अगला question, the region with the number of highest number of endemic species. तो ये बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है लेकिन ट्रिकी है। अ, आपने अगर अ, एक यार कोई ना ऐसे कार्टून वाला मूवी था मादागास्कर वाला, आपने लायन किंग शायद देखा हो, ठीक है, लायन किंग के आगे का पार्ट, तो वहाँ पे जैसे मादागास्कर में लीमर हो गया और बहुत सारे ऐसे करके ना वहाँ पे पाए जाते हैं। मादागास्कर में ऐसे ऐसे एनिमल पाए जाते हैं जो और कहीं नहीं मिलते, तो मादागास्कर होगा। फेलोजेन क्या है भैया? हमारा सेकेंडरी मरिस्टेम है, जिसको फेलोजेन को हम कार्क कैम्बियम हम कह सकते हैं, ठीक है, कहेंगे क्या है ही वो।
तो सिंपल क्वेश्चन है, एनाटॉमी से बहुत पूछा है। द परफेक्ट या आइडियल स्टेज फंजाई का क्या होगा? थोड़ा सा ब्लर है, मैनेज करना। परफेक्ट स्टेज या आइडियल स्टेज का मतलब होता है कि जहां पे सेक्सुअल स्टेज रहे या उसका टीलोमार्फ रहे, तो हमारा सी होगा इसका आंसर ना। When the cap of gilled mushroom is cut and placed on the paper, a spoke like print appear on the paper on the cap. This powdery material consist of. तो भैया जब हम उसको मशरूम है हमारा बेसिडियोमाइकोटिना का, तो वहाँ से क्या ऐसे करके ऐसे दाने दाने दिखेंगे, तो बेसिडियो स्पोर्स के रहेंगे। Early blight of potato caused by, तो भैया ये क्वेश्चन कितना घुमा के दिया है, मतलब सोचने वाली बात है, लेकिन अगर आप पढ़े होंगे तो जो आपका अल्टरनेरिया सोलेनी है ना, तो वो जो स्पोर होते हैं ना हवा के थ्रू उड़ उड़ के जाते हैं, इन्फेक्शन कराते हैं, तो ये एयर बोर्न पैथोजन है, ठीक है भाई। क्या है? एयर बोर्न है, सीड बोर्न नहीं है, वाटर बोर्न नहीं कहेंगे। Which of the following lichen are pioneer in xerosere? तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप जीरो सीयर पढ़ते हो, सक्सेशन ऑन द रॉक, तो वो क्रस्टोज लाइकेन होता है, जैसे G R L, Graphis, Lecanora, Rhizocarpon, ये सब होते हैं। तो क्रस्टोज लाइकेन जो होते हैं पॉइनियर होते हैं जीरो सीयर पे। अगला हमारा क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा एल्गी है जो आइसोगैमी, एनाइसोगैमी और ऊगैमी शो करेगा? तो क्लेमाडोमोनास है, जैसे एनाइसोगैमी के लिए मैंने बताया था, जैसे क्लेमाडोमोनास ब्राउनी, ऊगैमी के लिए क्लेमाडोमोनास कक्सीफेरा। तो सिंपल क्वेश्चन है ना। पैरासेक्सुअलिटी किसने खोजा था? कितने बार हमने बताया कि पैरासेक्सुअलिटी पेंटोकार्बन रैपर ने खोजा था एस्पर्जिलस नोडुलेंस में, ठीक है। एलोपैट्रिक स्पीसीज क्या है? बहुत लोग कह रहे थे कि सर इवोल्यूशन नहीं है ओपीएससी में, आप, आप सब भी सोच रहे थे ना। एलोपैट्रिक स्पीसीज देखो वो होते हैं जहाँ पे स्पेसिएशन होता है due to the geographical variation, geographical barrier, तो जियोग्राफिकल फैक्टर की वजह से होता है, जैसे बीच में नदी है, पहाड़ है, तो इसकी वजह से जो अलग अलग स्पीसीज बन रहे हैं वो। एक प्लांट पैथोलॉजिस्ट है भैया, वो देख रहा है मेज का लीफ और वो लड़की है और नोट कर रहा है, नोट कर रही है कि वो फंगस है। जब माइक्रोस्कोप से वो देख रही है तो वो वहां पे स्टेराइल हाइफी देख रही है और क्लैंप कनेक्शन देख रही है। क्या देख रही है? Clamp connection. अब बताना है कि डिजीज किसके वजह से हो रहा है, तो क्लैंप कनेक्शन किसका फीचर है? हाँ, काइथ्रीट का है। क्लैंप कनेक्शन बेसिडियोमाइकोटिना का फीचर है और वो अस्टिलेगो है, अस्टिलेगो है ना, मेज में अस्टिलेगो से होता है। दिमाग यूज कर लिया करिए आप सब, बेसिडियोमाइसिटीज होगा, जान गए। सर आप क्वेश्चन ही सॉल्व कराइए या डांट लीजिए? डा, डांटता नहीं हूँ आप सबको ना, डांट नहीं रहा हूँ भैया, रियलाइज कराता हूँ आप सबको कि गलती मत करना जब आपको मौका मिले। हैं, ऐप डाउनलोड कर लेना, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको, जरूर डाउनलोड करना। और ऐप का लिंक ना व्हाट्सएप पे स्टेटस देना, सबसे डाउनलोड कराना, सपोर्ट करना हमको। जनरली एक कंडीशन है, थ्री सेल्ड पॉलन जो है ना वो इनहिबिट हो रहा है of the self pollen pollen tube stigmatic zone के द्वारा। मतलब जैसे ही ये थ्री सेल्ड का पॉलन है हमारा, जैसे ही स्टिग्मा पे ये लैंड कर रहा है ना, स्टिग्मा उसको जर्मिनेट नहीं देने दे रही है, तो स्टिग्मा उसको जर्मिनेट नहीं होने दे रही, तो ये किस तरह का इनहिबिशन हो जाएगा, ये स्पोरोफिटिक सेल्फ इनकैम्पेटिबिलिटी होगा। स्टिग्मा नहीं चाहती कि वो जर्मिनेट हो पाए, तो सेल्फ इनकैम्पेटिबिलिटी हमने आपको पढ़ाया हुआ है। अगर देखो स्टिग्मा पे पॉलन खुद से ना जर्मिनेट होना चाहता तो गैमेटोफिटिक होता, स्टिग्मा पे आके वो हो रहा है तो स्पोरोफिटिक होगा इसका आंसर। बैथीफिल्स और acrophylls are the characteristic feature. New question है और बढ़िया क्वेश्चन है। देखो ये लीफ के मॉडिफिकेशन होते हैं बैथीफिल्स और एक्रोफिल्स, ताकि वो ट्रैप कर सके चीज़ों को, और ये आपके एपिफिटिक फर्न्स में देखे जाते हैं। बढ़िया क्वेश्चन है, कम से कम ओपीएससी ने मेहनत किया, एक नया क्वेश्चन तो लाया। Which of the following statement is true for the megaphyll of pteridophyte. देखो इस क्वेश्चन में ना कुछ है नहीं। अब देखो माइक्रोफिल आपका कहाँ पे होता है, सिलेजिनेला में, लाइकोपोडियम में, सब में होता है। मेगाफिल हमारा फर्न में होता है, तो फर्न में आप देखोगे तो फर्न में डिक्टियो स्टील पाया जाता है ना, तो leaves with branch vascular bundle have the leaf gap, dictyostele में लीफ गैप होगा और divergent point of leaf trace भी रहेगा, तो यही आंसर है। अब भी देखोगे scale or needle like structure with unbranch vascular bundle, no leaf gap, तो नो लीफ गैप आपका फर्न में होगा नहीं। Leaf bearing group of sporangia on the abaxial surface, तो ये आपके सिलेजिनेला और लाइकोपोडियम होता है, तो वो माइक्रोफिल हो जाएगा, गलत है। लीफ दैट सराउंड स्पोरेंजिया कुछ मतलब नहीं, तो पहला होगा आंसर। आंसर निकालने का तरीका होता है, रटना नहीं होता। Insertion of stamen over the receptacle में भी स्पाइरल, फैसिकुलेटेड या होल्ड। अब देखो क्वेश्चन यहाँ से शुरू है ना, अगर स्टेमेन दो होल में है और आउटर होल के साथ अल्टरनेट कर रहा है तो ये किस तरह का है, दस इन नंबर में, पाँच प्लस पाँच के मैनर में, तो ऑफ डिप्लोस्टेमिनस रहेगा, ये कैरियोफाइलेसी का करेक्टर है। सिनजेनेसिस कहाँ पे होता है भाई, कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। और टेट्राडायनामस कहाँ पे होता है, क्या कर रहा हूँ, सुनाई देता है कि नहीं? अड़ियल स्टूडेंट मत बनिए अगर आप देख रहे हैं, ठीक है, तो आपको कमेंट करना चाहिए, अगर वीडियो देखते हैं तो कमेंट करना चाहिए और लाइक भी। आप सब लाइक नहीं करते, हमारा चैनल ना एकदम नीचे चला जा रहा है, डिग्रेड होता जा रहा है। वीडियो को लाइक तो कर दिया करो कम से कम। और जो बीच, बीच में हम आपसे इंटरेक्ट करके बोल रहे हैं कि भैया कमेंट करिए, कमेंट करेंगे तो हमको पता चलेगा ना कि नहीं, बड़ा मेहनत लग जाता है, डाटा खत्म हो जाता है आपका, नहीं होता ना। Incompatibility between plant which does not result from active recognition system. तो भैया इनकम्पैटिबिलिटी जो है, अब प्लांट में जैसे पॉलन ग्रेन आ रहा है ना, स्टिग्मा पे लैंड कर रहा है ना, स्टिग्मा सो, उसको पहचान ही नहीं पा रही है, कि सोच रही है कि ये अदर स्पीसीज का, अदर प्लांट का है, तो इनकॉग्रिटी इसे बोलते हैं, मतलब स्टिग्मा उसको पहचानने में ही अच्छा है। ये न्यू क्वेश्चन है, इनकॉग्रिटी कहेंगे उसे।
अगला हमारा क्वेश्चन है S locus self incompatibility comprising S P eleven as male and S R K, Shahrukh Khan नहीं, एस आर के एक जीन की तरह है, female dominant is a characteristic feature आप। तो ये स्पोरोफिटिक सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी के जीन है जो ब्रेसिकेसी के फैमिली में देखे जाते हैं, और मुझे नहीं लगता कि कोई पढ़ा होगा, बहुत लोग छोड़ दिए होंगे या तुक्का मार सकते हैं, तो 25% चांस है कि सही हो जाए, गलत होगा तो 0.25 कट भी गया होगा। तो होता है भाई, देखो किसी भी एग्जाम का ना 100% कट ऑफ जाता ही नहीं है, तो आपको 100% आएगा भी नहीं। Which one of the following feature of Anthoceros indicate algal ancestry, तो कालू मेला है तो भैया इससे नहीं मतलब है। सिंगल लार्ज क्लोरोप्लास्ट है with multiple pyrenoid in each cell, यही है भैया जो एल्गल एंसेस्ट्री को बताता है। प्रेजेंस ऑफ स्लाइम पोल नहीं, सिम्बायोटिक एसोसिएशन नहीं, आपका बी होगा आंसर। टिलोम थ्योरी भैया बहुत ही जिमरमैन ने दिया था कि आपके प्रिमेटिव प्लांट से कैसे हायर प्लांट बने। Plant evolve from the dichotomous branching of the leafless axis to monopodial growth, creating a lateral axis. Create कर रहा है लेटरल एक्सिस फॉर रिप्रोडक्शन। तो भैया लेटरल एक्सिस है तो ये एक ऐसे करके लेटरल एक्सिस होता है ना, ये क्या हो रहा है, दो ब्रांच है जो एक ऐसे सीधी रेखा में जा रहे हैं, तो ये ओवर टॉपिंग है, एक ग्रो करके एक के ऊपर जा रहा है तो ये ओवर टॉपिंग है। बेबिंग होगा तो ऐसे करके उसके ऊपर क्या करेंगे, मीजोफिल का सिंथेसिस कराएंगे, प्लेनेशन एक प्लेन में आएंगे और सिंजेनेसिस का नहीं होगा, तो ओवर टॉपिंग होगा इसका आंसर भाई, ठीक है। क्रिएटिंग ए लेटरल एक्सिस मतलब एक छोटा एक बड़ा कर रहा है, फिर प्लेनेशन एक प्लेन में, प्लेन में आएगा। Which of the following statement about embryo sac of angiosperm is correct? तो देखते हैं। Nucleus of the egg cell usually located toward the micropylar, बिल्कुल सही बात है। And those of the synergid toward chalazal, synergid to chalazal नहीं होता भाई, सिनर्जिड भी एक के पास ही होता है, गलत। The cell wall of egg cell is not attenuated toward the chalazal end, the cell wall of egg cell is not attenuated toward the chalazal end, नहीं भाई, मतलब उधर रहता है तो वो जाके डीजनरेट हो जाता है, ये गलत बात है। In species where the egg apparatus is without the synergid, the egg cell possesses the filiform apparatus. भैया सिनर्जिड नहीं रहेगा तो फिलीफॉर्म अपरेटस कहाँ पे रहेगा, गलत बात। The central cell invariably harbour two nuclei, तो सेंट्रल सेल के पास दो न्यूक्लियाई होता है, बिल्कुल सही बात है, टू एन कंडीशन, डी हमारा आंसर आ जाएगा। दिख रहा है? हाँ, चलो अगला क्वेश्चन चलते हैं हम, देखते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है resource partitioning would be the most likely to occur between. तो रिसोर्स पार्टिशनिंग जैसे देखो खाने का अमाउंट एकदम कम है, यहाँ पे एक ही स्पीसीज के खाने वाले मतलब दो लोग हैं, एक ही ट्रॉफिक लेवल पे फीड कर रहे हैं, तो ये क्या कहेंगे भैया इतना खाना तुम खा लो इतना हम खाएंगे। तो यहाँ पे क्या रहेगा, sympatric population of species with similar ecological niche, ठीक है, तो सेम सेम रहेंगे ना, तो ये हम सिम्पैट्रिक कहेंगे, ये वाला कहेंगे, फिर भी स्टार लगा लो।
Which of the following statement consist with the competitive exclusion principle? तो कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल होगा तो density of the one competitive will have the positive impact, नहीं पॉजिटिव इंपैक्ट नहीं होगा, निगेटिव इंपैक्ट होगा। Two species with the same fundamental niche will exclude the other competing species, मतलब बिल्कुल सही बात है भैया, सेम अगर फंडामेंटल निके रहेगा तो एक क्या करेगा, दूसरे को एलिमिनेट कर सकता है, ये सही है। Even a slight reproductive advantage will eventually lead to the elimination of inferior, नहीं, even in the slight reproductive advantage will eventually lead to the, तो इसको भी hold. Evolution to increase competition related species, तो आंसर देखो ना बी वाला आएगा, मोस्ट करेक्ट यही है, बड़ा पास पास आंसर दिया है। The competitive exclusion and tragedy of common are two important ecological principle in natural resource management. The proponent of this principle, तो ये प्रिंसिपल किसने दिया था? Competitive exclusion plus tragedy of common. अगर सिर्फ कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन देता तो आप गॉस का प्रिंसिपल समझते, लेकिन यहाँ पे ट्रेजिडी ऑफ कॉमन भी है तो ये गैरेट जेम्स हार्डी ने दिया था। भैया न्यू क्वेश्चन है, मेरे को भी नहीं आया था ना। आप जैसे डार्विन, डार्विन को तो निकाल देते, डार्विन तो इस पे काम किए नहीं थे, हार्डिन और योर्क और होर्नर में कम कंफ्यूज होके आप आ, हो सकते हो। अगला क्वेश्चन है क्लीमेट्स। तो क्लीमेट्स ने भैया देखो क्लाइमेक्स थ्योरी दिया था, तो इन्होंने ये बताया था जो हमारा कम्युनिटी होता है ना, सारे कम्युनिटी के जो फैक्टर होते हैं ए बायोटिक एंड बायोटिक एक साथ काम करते हैं। ग्लीसन ने सुपर ऑर्गेनिज्म मॉडल दिया था। तो ये क्वेश्चन सिंपल है, बहुत जगह आया हुआ है। ऐसा कौन सा इकोसिस्टम है जहाँ पे प्राइमरी प्रोडक्टिविटी पर स्क्वायर मीटर में सबसे ज़्यादा होगा? तो वो ओपन ओशियन है। देखो इतना जगह लोगे ओशियन में ना, बहुत ज़्यादा एल्गी यहाँ पे रहेंगे, तो बहुत ज़्यादा एल्गी रहेंगे तो बहुत ज़्यादा फोटोसिंथेसिस करेंगे, सिंपल बात है। Conifer pollination drop form by the, तो पॉलिनेशन पॉलन ड्रॉप कैसे बनता है? डीजनरेशन ऑफ न्यूसेलर सेल होता है जो माइक्रोपाइल के आउटसाइड में एक्सपोज हो जाता है, इस वजह से ये कभी होगा नहीं, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। रेड स्नो किससे होता है? क्लेमाडोमोनास के किस स्पीसीज से? बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन, ये होता है क्लेमाडोमोनास निवेलिस से। अगला हमारा क्वेश्चन है इन्वायरमेंटल फुटप्रिंट क्या होता है? The sum of the all land to produce the resource it consume to absorb the waste emit out when it use energy and to provide space to infrastructure. तो बिल्कुल सही बात है। देखो कार्बन फुटप्रिंट होता है ना कि जितना हम प्रोडक्शन कर रहे हैं, जितना हम चीज़ रिसोर्स को यूटिलाइज कर रहे हैं, हम कितना कार्बन डाइऑक्साइड या कितना पॉल्यूटेंट को हम एक्सक्रीट कर सकते हैं, कितना पॉल्यूशन हम कर सकते हैं, वही होता है फुटप्रिंट। या हम बात करें कार्बन फुटप्रिंट का, कितना हम इमिट कर सकते हैं वेस्ट मटेरियल को, तो यही होता है किसी कंट्री का कार्बन फुटप्रिंट। कार्बन फुटप्रिंट को हम खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। तो ये थोड़ा सा यूपीएससी लेवल पे चला गया क्वेश्चन ना, तो यही होगा।
ये क्रिएट एम्प्लॉयमेंट नहीं होगा और ये फुटप्रिंट ऑफ ऑल पॉपुलेशन नहीं होगा, the sum of the impact cause by developmental goal ये नहीं होगा, पहला ही आंसर होगा। कैरियोफाइलाइड टाइप का जो एम्ब्रियोजेनी होता है बेसल सेल प्रो एम्ब्रियो का कैसा होता है? देखो ट्रांसवर्स डिवीजन तो सोलेनाइड में होगा, लॉन्गिट्यूडनल जो रहेगा क्रूसीफर और स्टेरॉइड में रहेगा। कैरियोफाइलाइड में जो होता है ना प्रो प्रो एम्ब्रियो का बेसल सेल होता है ना, वो डिवाइड नहीं होता, वो थोड़ा सा बस इनलार्ज होता है, तो सी होगा इसका आंसर। फिर भी स्टार लगा लेना, ऑथेंटिक सोर्स से बता रहा हूँ मैं, क्लास में पढ़ाया भी हूँ, कंटेंट है मेरे पास, तो सी होगा इसका। बल्ली फॉर्म सेल के लिए जो मोटर सेल होता है उसके लिए क्या करेक्ट नहीं है? तो they they are some of the modified adaxial, सही है, एडेक्सियल रहता है, एडेक्सियल एपिडर्मल सेल होता है जो ट्रांसपायरेशन को कम करता है। एबैक्सियल देखो ये अब सी डी पे तो जाना नहीं है, इसी में है तो एडेक्सियल पे होता है, एबैक्सियल नहीं होता, तो यही आंसर बी वाला आएगा। अगला क्वेश्चन है, a pattern of floral floral organisation in which the sepal petal and stamen are attached to the receptacle above the ovary. Above the ovary रहेगा तो उसे हम ईपीगाइनी कहेंगे, ईपीगाइनस कंडीशन, ईपीगाइनस कंडीशन हम इसे बोलेंगे। इंफीरियर ओवरी रहेगा यहाँ पे, और ये एडवांस फीचर है। A flattened organ arises from the stem of the plant, तो स्टेम जो होता है लीफ लाइक मॉडिफिकेशन कर लेता है, तो अपुंसिया में ये फाइलोक्लेड इसे बोलेंगे। फ्लावर को हम एक्टिनोमार्फिक कब कहेंगे? फ्लावर को हम किसी भी प्लेन से काटें वो दो बराबर भागों में डिवाइड हो जाएगा, तो उसे हम कहेंगे एक्टिनोमार्फिक। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन। ओब्लिगेट बायोट्रॉप क्या है भैया? ओब्लिगेट बायोट्रॉप ऐसे पैथोजन है जो हमेशा लिविंग टिश्यू के ऊपर ही ग्रो करेंगे, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है, एक ऐसा प्रोटोस्टील है जहां पे जाइलम जो है अंगुले अंग, अंडुलेट हो जा रहा है। अंडुलेट का मतलब कि ऐसे करके यहाँ पे ना, ऐसे करके ऐसे अंगुली की तरह या स्टार की तरह, तो अंडुलेट का दूसरा नाम होता है स्टार शेप्ड, तो हमारा क्या हो जाएगा, एक्टिनो स्टील आंसर आ जाएगा। अर्ली ब्लाइट ऑफ पोटैटो, देखो ये फिर से रिपीट हो गया क्वेश्चन, पीछे देखे थे ना क्वेश्चन ये था ना, कैसे रिपीट करते हैं भाई? किसी के घर के ओपीएससी में काम करते हैं उनसे कंप्लेन करो भाई आप लोग कि पेपरवा सही से सेट किया करो महाराज। तो ये देखो हमने बताया था एक तरह का एयर बोर्न डिजीज है भैया। इग्जार जाइलम, इग्जार्ज मतलब कि देखो इग्जार्ज मतलब बाहर से जाइलम का डेवलपमेंट होगा, तो बाहर से डेवलप होंगे तो बाहर छोटे छोटे अंदर बड़े बड़े, यानी मेटाजाइलम जो रहेगा अंदर के साइड और प्रोटोजाइलम जो रहेगा सेंटर से दूर रहेगा। तो protoxylem is farthest from the centre of axis. Exarch जो रहेगा रूट का कैरेक्टरिस्टिक है और इंडार्क जो है ये स्टेम का कैरेक्टरिस्टिक है, ठीक है, इंडार्क जो है स्टेम का कैरेक्टरिस्टिक है। ट्राइकोब्लास्ट क्या होता है? देखो ट्राइकोब्लास्ट एक हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है, रूट एपिडर्मल सेल होता है जो रूट हेयर बनाता है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये। हाइड्रॉइड जो ब्रायोफाइट का होता है, हाइड्रॉइड और लेप्टाइड हायर ब्रायोफाइट ब्रायोफिटा के मेंबर में, तो इनका हाइड्रॉइड जो है सेकेंडरी थिकनिंग होगा, फूड मटेरियल का कंडक्शन कराएंगे, पी प्रोटीन भी रहेगा, लेकिन लिग्निन का डिपोजिशन सेकेंडरी डिपोजिशन वहां पे नहीं रहेगा, तो यही रहेगा।
एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो अटैक करता है लिविंग टिश्यू पे बट ग्रो करता रहता है उसके मरने के बाद भी, तो इसे हम देखो मर जाएगा तब भी रहेंगे तो नेक्रोट्रॉप कहेंगे इसे। क्या कहेंगे? नेक्रोट्रॉप, फैकल्टेटिव सैप्रोफाइट नहीं कहेंगे। अगर वो मर जाता तो वो डेड एंड डीके पे ग्रो करना चाहिए, लेकिन वो उसी पे ग्रो कर रहा है तो नेक्रोट्रॉप कहेंगे ना। सक्सेसिव कैम्बिया कहाँ पे देखा जाएगा? तो बोरहेविया नेविया रहेगा ना, वहां पे आप देखोगे ना ऐसे करके रिंग लाइक स्ट्रक्चर, कैम्बिया का रिंग लाइक स्ट्रक्चर देखा जाएगा successive. Cork cambium result in the formation of cork which become impermeable. अरे भैया फिर से रिपीट हो गया, तीन क्वेश्चन देखो सौ में रिपीट हो गया। सुबेरिन का डिपोजिशन होता है। देखें root are not present among the following member आप, तो रूट देखो सिलोप्सिडा के मेंबर में नहीं रहेगा, जैसे सिलोटम हो गया जिसे हम विस्क फर्न बोलते हैं, मिसेप्टेरिस हो गया, यहाँ पे रूट नहीं होता है। बहुत ही सिंपल, टेरिडोफाइटा अगर आपने थोड़ा सा पढ़ा तो वहां पे जरूर पढ़ोगे। The membranous ring present on the stipe of mushroom, तो मशरूम के स्टाइप पे जो ऐसे करके आप देखोगे ना छाते की तरह रहता है, उसको हम एनुलस कहेंगे। Not true for the Riccia, तो रीसिया का स्पोरोफाइट फूट नहीं रहेगा, सीटा नहीं रहेगा, इलेटर ये तो सही है। स्पोर जो होता है डेट एंड डीके के बाद लिबरेट होता है, ये भी सही होता है। थैलस में भैया स्मूथ वाल्ड स्मूथ वाल्ड राइजॉइड होता है, ये गलत चीज दिया है, ये सही होगा तब, ठीक है। Not true पूछा है तो यही, ठीक है। Which of the following is found in the cortex of chloride root of Cycas, तो क्लोराइड रूट ऑफ साइकस में क्या रहेगा? एल्गल जोन रहेगा, जो कॉर्ट मिडिल कार्टेक्स वाले रीजन में साइनोबैक्टीरिया रहेगा, नास्टाक पक्टिनीफॉर्म, ठीक है। ट्यूनिका कार्पस थ्योरी में सेल ऑफ ट्यूनिका, तो ट्यूनिका जो है बाहर का, तो प्रीडोमिनेंटली अंडर को पेरी नहीं, पेरी क्लिनिकल जो होता है देखो कार्पस चारों प्लेन में कार्पस करता है, ये तो ट्यूनिका एंटी क्लिनिकल करता है। Form the outer envelope region of the shoot apex, बिल्कुल सही बात है, आउटर एनवेलप तो बनाता है, यही आंसर भी होना चाहिए। Contribute to the increase in the volume, नहीं वॉल्यूम के लिए देखो कार्पस काम करेगा, ट्यूनिका तो ऐसे करके बाहर का बनाता है, ऐसे करके एपिडर्मिस है सब। In the equivalent to plerome, plerome के इक्विवेलेंट नहीं होता भैया, कार्पस प्लूरोम बनाएगा ना, तो आंसर हमारा बी होगा। ट्यूनिका कार्पस थ्योरी स्मिथ ने दिया था, ये भी बात याद रखना। Stomata that are surround by the cell which are indistinguishable from the other epidermis. भैया देखो यही चीज है, गार्ड सेल और सब्सिडरी सेल को ये सबको आप आपस में आइडेंटिफाई अलग अलग नहीं कर पा रहे हो, तो ये एनोमोसाइटिक टाइप का स्टोमेटा है रेननकुलेसी में, एनाइसोसाइटिक टाइप का आपका ब्रेसिकेसी में रहेगा, पैरासिटिक टाइप का कैरियोफाइलेसी में रहेगा, तो ये सब सिंपल सिंपल चीज है। In a plant organ which are covered by the periderm और विच जिसमें स्टोमेटा भी नहीं है, तो कुछ गैसियस एक्सचेंज कैसे होगा? तो कुछ गैसियस एक्सचेंज होगा लेंटिसेल के द्वारा जो स्टेम पे पाए जाएंगे ना। एरेनकाइमा नहीं होगा भाई, एरेनकाइमा तो बुआंसी देता है, तैरने में हेल्प करता है। To perform microscopic observation of the fungus, कौन सा स्टेन हम यूज करेंगे? लैब में आपने काम किया होगा ना बीएससी वीएससी में, क्या यूज करते थे?
लैक्टोफिनाल नहीं, कार्टन ब्लू ही होगा। लैक्टोफिनाल को मिक्स करके कर सकते हैं, लेकिन मेन हमारा जो है ना वो कार्टन ब्लू ही है, ठीक है। फंजाई एल्गी से कैसे डिफर करता है? तो फंजाई के पास काइटिन होता है सेल वाल में और क्लोरोफिल नहीं होता, इसलिए वो अलग है। अब देखो ये सब बड़ा सिंपल सिंपल आइडेंटिफाई करना आपको ओड, यहाँ से तो नास्टाक, कैलोथ्रिक्स, टोलोफ्रिक्स, ये सब सब ब्लू ग्रीन एल्गी है ना, ये सब सब कुछ ब्लू ग्रीन एल्गी है। यूलोथ्रिक्स आपका ग्रीन एल्गी है, तो ये अलग है। स्पायरोगायरा कहाँ से बिलोंग करता है? तो जिग्ने जिग्नेमेटेल से बिलोंग करता है, क्योंकि यहाँ पे कंजुगेशन होता है इसलिए। देखो क्लोरोकॉकल से तो ऐसे बिलोंग करेंगे जहाँ पे फ्लैजिला सब नहीं रहेगा, वाल्वोकेल्स टेट्रास्पोसेल्स से नहीं, जिग्नेमेटल से। क्लोज्ड एस्कोकार्प को हम क्या कहते हैं? तो देखो पेनिसिलियम में, एस्परजिलस में क्लोज्ड एस्कोकार्प जो जिसे हम बोलते हैं क्लिस्टोथेसियम, क्लेविसेप्स में पेरीथेसिया रहेगा और आपका पेजाइजा या सब रहेगा तो एपोथेसियम रहेगा। इकोलॉजिस्ट रिपोर्ट कर रहा है फॉरेस्ट है द पच्चीस individual of the free species per hectare, मतलब पर हेक्टेयर में पच्चीस लोग हैं, मतलब पर हेक्टेयर में पच्चीस लोग आ रहे हैं, तो क्या वो देख रहा है? वो देख रहा है डेंसिटी। डेंसिटी क्या है? एक मिनट, डेंसिटी देख रहा है यहाँ पे, रुको मुझे एक बार चेक। हाँ जी, तो पर मीटर स्क्वायर में या ऐसे करके एरिया लेते हैं तो, तो वहाँ पे डेंसिटी की ही हम बात करते हैं, कितना डेंसिटी है उनका। अगला क्वेश्चन है agro ecosystem differ from the natural ecosystem. जो हमारा खेत कियारी होता है, जो हम खेती करते हैं, तो हमारा खेत क्या होता है? फिक्स होता है ना, किसी के पास एक बीघा खेत है, किसी के पास दो बीघा खेत है, बीघा नहीं समझ, अरे हेक्टेयर समझ लो, फिक्स खेत होता है, तो they have the fix boundary और ये मैनेज्ड सिस्टम होते हैं, हम अपने मनपसंद खेती करते हैं ना, इसलिए ए वाला होगा इसका answer. The most important factor affecting the distribution of biome, very simple question भाई। आप अगर टुंड्रा देख रहे हो, टुंड्रा में रोल रो, लो रेनफॉल है, लो टेम्परेचर है। अगर आप देख रहे हो ट्रॉपिकल रेनफॉल, तो वहाँ पे हाई टेम्परेचर हाई रेनफॉल है। तो टेम्परेचर और रेनफॉल, रेनफॉल मतलब प्रेसिपिटेशन की बात करते हैं वहाँ पे। अगला क्वेश्चन है which of the following level of the organization is arranged in the correct sequence from the most to least inclusive, मतलब जहाँ पे ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन से कम ऑर्गेनाइजेशन, तो हम वहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या है, इकोसिस्टम है, फिर कम्युनिटी है, फिर पॉपुलेशन, इंडिविजुअल, तो ए वाला ही आ जाएगा। डी वाला लगा के आए हो क्या? सिम्बियोटिक एसोसिएशन में जब नास्टाक होता है एंथोसिरास के ज़्यादा, एंथोसिरास के थैलस में आता है, तो किस फॉर्मेट में जाता है? क्वेश्चन बड़ा ही कॉन्सेप्चुअल है। जो हार्मोगोनिया रहता है, ये मोटाई रहता है, ये जाता है एंथोसिरास के थैलस में, और ये बड़ा बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है भैया। एकाइनिट और जूसपुर की तो बात करना मत, क्योंकि नास्टाक में रहेगा नहीं। आप हेटेरोसाइट लगाया तो हेटेरोसाइट तो नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए है, तो वो भी नहीं जाएगा, हार्मोगोनिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है which of the following is the most desired requirement for the plant disease to occur, मतलब प्लांट पैथोजन को प्लांट में अटैक करने के लिए क्या चाहिए? ए विरुलेंट पैथोजन होना चाहिए? नहीं भाई, अगर उसके पास ताकत ही नहीं रहेगा, कैपेसिटी ही नहीं रहेगा, इन्फेक्ट करने का, तो क्या abundance and aggressiveness of the plant pathogen and susceptible host, तो ये ठीक है, ये कह सकते हैं, अभी होल्ड पे रखते हैं। मोस्ट कंड्यूसिव इन्वायरमेंटल कंडीशन, बिल्कुल सही बात है भैया, अटैक तभी होगा जब इन्वायरमेंटल कंडीशन पैथोजन के फेवर में रहेगा, उनका अधिकता होगा और एग्रीवनेस होगा और पैथोजन और ससेप्टेबल होस्ट होना चाहिए, तो सी वाला सही है एकदम। ए विरुलेंस यहाँ पे तो ये भी होगा नहीं, तो पहला और डी, डी तो ऐसे ही मार देते हैं, अब बी और सी दोनों सही है लेकिन सी ज़्यादा करेक्ट है तो इसलिए हम इसके साथ जाएंगे। Which of these ecosystem has the highest primary productivity per square metre, तो ओपन ओशियन, यानी आप अभी तक देख सकते हैं चार क्वेश्चन रिपीटेड है भाई, चार क्वेश्चन देख लिए। Reduction of protective supporting conducting and absorptive tissue anatomical adaptation, भैया जाइलम फ्लोएम कहाँ पे डिसइंटीग्रेट होगा, जहाँ पे जनरल बॉडी सरफेस के थ्रू सब पानी जाएगा, तो ये हाइड्रोफाइट का कैरेक्टर होता है। बहुत ही simple question. Which of the following is the method of predicting the likelihood that species will persist in a particular environment, तो देखो दैट ये species will persist in particular environment, मतलब कोई ऐसा प्लांट और एनिमल है उस पार्टिकुलर इकोसिस्टम उस पार्टिकुलर एरिया में रहेगा या नहीं रहेगा वो कौन बताएगा, तो वो बताएगा पॉपुलेशन विएबिलिटी हाइपोथेसिस, मतलब वो वहां पे कितना दिन तक जिंदा रहेगा, जिंदा रहने के लिए क्या-क्या चीजें चाहिए, तो डी होगा इसका आंसर, थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल है। Densely cytoplasmic cell phloem and possesses large nuclei and numerous plasmodesmatal connection in maturity, तो ये कैंपेनियन सेल होगा भैया जो सीव ट्यूब के साथ जुड़ा रहेगा। The region of apical meristem in plant which give rise to procambium, तो प्रोकैम्बियम है जो आपका वेस्कुलर टिश्यू बनाएगा और वेस्कुलर टिश्यू बनाने के लिए आपका प्लूरोम काम करेगा, पेरिडर्म नहीं काम करेगा, समझे कि नहीं। कैस्पेरियन स्ट्रिप कहाँ पे रहता है, तो कैस्पेरियन स्ट्रिप आपका एंडोडर्मिस में रहता है, जिसे हम स्टार्च सीड बोलते हैं, जो एपोप्लास्टिक मूवमेंट को ब्लॉक करता है। Wood that contain little parenchyma, तो लिटिल पेरेन्काइमा यानी पाइनस का वुड के बारे में बात करेंगे तो ये पिक्नोजाइलिक होगा, ठीक है भाई। ज्यादा पेरेन्काइमा रहेगा तो उसे मैनोजाइलिक कहेंगे, मोनोजाइलिक नहीं। मोनोजाइलिक का मतलब होता है सिंगल, सिंगल कैम्बियम, पॉलीजाइलिक का मतलब बहुत ज्यादा कैम्बियम। अगला क्वेश्चन है आपका बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट क्या होता है, जहां पे high number of endemic species, मतलब ऐसे स्पीसीज जो और कहीं नहीं पाए जाए ना। यूट्राफिकेशन देखो नाइट्रेट और फास्फेट अगर हमारे तालाब और पानी के जो सोर्सेस है वहां पे ज़्यादा हो जाए तो उसकी वजह से होता है, तो nutrient flow in lake, lake की वजह से होता है ना। Last question, the fundamental difference between material and energy. तो मटेरियल, अब देखो ये तो बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, जैसे मटेरियल की बात करें, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, नाइट्रोजन हो गया, तो ये सब तो रिसाइकल होता रहता है। जैसे प्लांट फोटोसिंथेसिस करते हैं, हम खाना खाते हैं, फिर वो जाता है मिट्टी में मिल जाता है, फिर से वापस आता है, तो मटेरियल तो रिसाइकल हो जाता है, लेकिन एनर्जी जो होता है ना इकोसिस्टम में हीट के फॉर्म में लॉस्ट हो जाता है। तो material are recycle to ecosystem और energy is lost as heat, तो एनर्जी को हम रिसाइकल नहीं कर सकते। सो, कैसा लगा क्वेश्चन OPSC 2024? ओह, आपको सही से दिख नहीं रहा है, बताना चाहिए ना। एक मिनट रुको, ये स्क्रीन ना थोड़ा थोड़ा यार यहाँ पे देखो, अब दिख रहा है, मैंने पढ़ा था, सुना तो सुना तो होगा ना। पेपर मैं ना ऐप पे अपलोड कर दूंगा, वहाँ से जाके डाउनलोड कर लेना, समझ गए भाई, डाउनलोड कर लोगे ना। और प्लस आपको करना क्या है भाई, ऐप डाउनलोड कर लो। प्लस देखो अभी ओपीएससी दे भी लिया, या अगर आप अभी तैयारी कर रहे हैं एसएसबी के लिए, एसएसबी के लिए कर रहे हैं तो देखो आप ना Botany का हमारा बैच ज्वाइन कर सकते हो। जो देखो मैं दिखा देता हूँ एक बार और आपको, यहाँ पे जो है आपका ये दिख रहा है आपको, ये वाला बैच। अगर आप देखो एसएसबी के लिए है ना अचीवर 4.0 बैच ज्वाइन करो। Assistant professor के लिए जो भी तैयारी कर रहे हैं किसी भी एग्जाम के लिए, मैं अचीवर बैच रिकमेंड करूंगा। और अगर MSC एंट्रेंस के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप बिलीवर बैच ज्वाइन करिए, ठीक है भाई। और आपका अगर बेसिक क्लियर है तो आप Botany का टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो। चलो मैं आपसे मिलता हूँ, दूसरा भी पेपर मुझे मिल जाए जितना जल्दी मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है भाई। चलो।